Hello friends, welcome to our channel study with Anupama. तो बच्चों, आज हम आपको साम, आपके सामने एक नई वीडियो लेकर फिर से हाजिर हो चुके हैं, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगी रुपए को पैसे में change kerna. कि जब रुपए हमारा कोई भी अमाउंट दिया हो तो हम उसको पैसे में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो इसकी आसान, बहुत ही इजी ट्रिक मैं आपको बताने वाली हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए, आप देखेंगे भी, क्योंकि जब नहीं आएगा तो आपको देखना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। Let's start. बच्चों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ एक रुपये में कितने पैसे होते हैं। ये तो ज़्यादातर बच्चों को मालूम ही होगा, एक रुपये में सौ पैसे होते हैं। कितने पैसे? सौ पैसे। तो बस हमको इसी से क्वेश्चन को सॉल्व करना है। अब वो कैसे करना है, अब देखिए, इसमें मैं आपको एक और ट्रिक बताती हूँ जो आपको अभी तक किसी ने नहीं बताई होगी, बहुत ही इजी तरीके से। कि जब हमको रुपए को पैसे में change kerna है, मीन्स हम सीधे सीधे जाएंगे, तो हमको करना है मल्टीप्लाई। रुपए में हमको कोई चीज़ दी गई है, कितने भी रुपए हैं, अब उसको हमको पैसे में change kerna है, मीन्स सीधे सीधे जा रहे हैं, हम रुपए से पैसे में जा रहे हैं, तो सीधे सीधे जा रहे हैं तो हमको करना है मल्टीप्लाई। और इसके जस्ट रिवर्स देखिए, जैसे आपको अब हमें दे दिए गए हैं, कितने भी पैसे दिए हुए हैं, मान लीजिए सौ पैसे दे दीजिए, पाँच सौ पैसे दे दिए हैं। अब पैसे को रुपए में change kerna है, इसका जस्ट उल्टा करना है। तो हम इसमें क्या करेंगे, जब उल्टा करना है तो हमें करना है डिवीज़न। बस आपको यही ट्रिक आपको इसमें याद करने की ज़रूरत है। जब हम सीधे सीधे जाएंगे तो करेंगे मल्टीप्लाई, और जब उल्टे जाएंगे तो हमको करना है डिवीज़न। तो चलिए हम कोई भी अमाउंट ले लेते हैं, मानिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ हमने ले लिए। अब फाइव हंड्रेड रुपीज़ को कन्वर्ट करना है या change kerna है इनटू रुपीज़, पैसे में, कि पाँच सौ रुपये में कितने पैसे होंगे। ओके बच्चों, तो हमें क्या मालूम है, एक रुपया बराबर सौ पैसे। तो मीन्स रुपए में दिया हुआ है हमारा, रुपए को पैसे में बदलना है, मीन्स सीधे सीधे जाना है, तो हमको क्या करना है, सीधे जाने के लिए सौ का मल्टीप्लाई। तो अब हम इसको फाइव हंड्रेड को हम इस हंड्रेड में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे, और यूनिट हम क्या लिखेंगे, क्योंकि अब रुपीस को हमने पैसे में change कर लिया, तो ये रुपीट रुपीज़ यूनिट हट जाएगी और क्या आ जाएगी, पैसा। ओके बच्चों, अब इसका मल्टीप्लाई करो, फाइव वन ज़ा फाइव, और ज़ीरो काउंट कीजिए, one two three four, one two three four. तो हमारे पाँच सौ रुपये में फाइव फिफ्टी थाउजेंड पैसे होंगे। ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व होता है। अब हम इसका जस्ट रिवर्स ले लेते हैं, मानिए मानिए एक हज़ार पैसा हम ले लेते हैं। एक हज़ार पैसे में पैसे को change kerna है हमको Rupees में। वन थाउज़ेंड पैसे change into Rupees. Okay, तो अब देखिए मैंने आपको क्या बताया, पैसे को Rupees में change kerna है, मीन्स उल्टा चलना है। तो उल्टे चलने के लिए हमको क्या करते हैं, करना है डिवीज़न, और डिवीज़न कितने का, हंड्रेड का। तो आगे बच्चों आपको ये ट्रिक समझ में, सीधे जाएंगे तो मल्टीप्लाई और उल्टा जाएंगे तो डिवीज़न। तो हम ये उतार लेते हैं वन थाउजेंड पैसा, इसको change kerna है हमको Rupees में, तो वन थाउजेंड, अब ये पैसा हट के क्या आ जाएगा, डिवीज़न, क्योंकि हमको हंड्रेड का डिवीज़न करना है। अब ये डिवीज़न हंड्रेड का हो गया, तो अब हम पैसे की जगह हमारा ये क्या आ जाएगा यूनिट, Rupees. ओके, अब टू ज़ीरो से टू ज़ीरो काट दो तो क्या आंसर आया, टेन Rupees. तो मीन्स हमको वन थाउजेंड पैसा है, उसको हमें Rupees में change kerna है, तो वन थाउजेंड पैसे में हमारे टेन Rupees होंगे। तो बच्चों ये ट्रिक आपको समझ में आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और मैं अच्छी अच्छी ट्रिक्स आपको आगे लेकर आऊँगी। तो तब तक के लिए बाय बाय।